हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Shree Guru ACADEMY में। मैं मनु वर्मा आपका शुक्रिया हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज का टॉपिक है रॉबर्ट एम गैने का सिद्धांत। इनके सिद्धांत का नाम है अधिगम सोपानकी का सिद्धांत। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट सिद्धांत है और इस सिद्धांत में हम पढ़ेंगे, पहले थ्योरी करेंगे, थ्योरी के बाद इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उन क्वेश्चंस को करेंगे। और दोस्तों इसका पीडीएफ भी अगर आपको चाहिए तो वो भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, आपको लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से उसको ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं आज के मेन टॉपिक पर, ठीक है। उससे पहले आपसे कहना चाहूँगा दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, मैं बार बार नहीं कहता, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। यहाँ अब बात करते हैं रॉबर्ट एम गैने, ठीक है। यहाँ पर इनके सिद्धांत की अगर हम बात करें तो सिद्धांत है इनका अष्टपदी सोपान का नियम, ठीक है। नियम या सिद्धांत एक ही चीज़ है। अब दोस्तों एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भाई बताइए ये कहाँ के निवासी थे, तो ये आप कहेंगे अमेरिका के निवासी थे। देखिए अधिगम सोपानकी का जो सिद्धांत है, यानी कि रॉबर्ट एम गैने का जो सिद्धांत है, उस सिद्धांत से आपके जो क्वेश्चंस आते हैं वो सिर्फ और सिर्फ उन्होंने जो आठ चरण दिए हैं उसी से संबंधित घुमा फिरा के आपसे प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, उसी से रिलेटेड पढ़ना है। देखिए पढ़ने के लिए तो बहुत सारे बड़े-बड़े ग्रंथ पड़े हुए हैं, आप रॉबर्ट एम गैने की बुक्स को पढ़ सकते हैं, बहुत सारी इनकी जीवन परिचय पढ़ सकते हैं, लेकिन हमें क्या पढ़ना है, हमें पढ़ना है जो हमारे एग्जाम में आता है दोस्तों, ठीक है ना। तो आज हम पढ़ेंगे इनके सिद्धांत के बारे में। तो हम यहाँ पर जानते हैं कि रॉबर्ट एम गैने ने अधिगम के आठ प्रकार बताए थे। दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रॉबर्ट एम गैने के अनुसार अधिगम के कितने प्रकार होते हैं, तो आप कहेंगे आठ प्रकार होते हैं। इन्होंने कहा था कि अधिगम सरल से कठिन की ओर होता है। ये भी आपसे एक इम्पोर्टेंट फैक्ट पूछा जा सकता है कि अधिगम सरल से कठिन की ओर होता है, ठीक है। ध्यान रखें किसके अनुसार, रॉबर्ट एम गैने के अनुसार। अब दोस्तों एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, यूपी टेट में ये वाला प्रश्न पूछा गया था यूपी टेट 2019 में कि आप बताइए दोस्तों principles sorry conditions of learning किसकी पुस्तक है, तो यह रॉबर्ट एम गैने की पुस्तक थी, ध्यान रखिए कंडीशंस ऑफ लर्निंग। और ये एक इंपॉर्टेंट पुस्तक है प्रिंसिपल्स ऑफ इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन, ठीक है। ये दो पुस्तकें आप इनकी याद रखिए। वैसे तो कई सारी पुस्तकें इन्होंने लिखी हुई हैं, लेकिन ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, तो इन दो पुस्तकों को याद रखिए। अब बात करते हैं इन इन्होंने जो आठ प्रकार बताए थे उनके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, जी हाँ, पहला होता है संकेत अधिगम, दूसरा उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम, तीसरा आपका होता है श्रृंखला अधिगम और आपका चौथा होता है शाब्दिक साहचर्य अधिगम। पांचवें की अगर हम बात करें तो पांचवा होता है बहुविभेदन अधिगम, छठा होता है संप्रत्यय अधिगम और सातवां होता है सिद्धांत अधिगम और आठवां होता है समस्या समाधान अधिगम। दोस्तों देखिए, यहाँ से मैं एक एक पॉइंट के लिए आपको क्लियर कराऊंगा, बट आपसे निवेदन है कि वीडियो को स्किप मत करना, वरना आपको ये सिद्धांत बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ आपको सिद्धांत बहुत छोटा लगेगा, लेकिन यहाँ से प्रश्न बहुत सारे पूछे जाते हैं, इसी के ऊपर बेस्ड प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। दोस्तों सबसे पहला आपसे जो प्रश्न पूछा जा सकता है वो होता है कि भाई बताइए, रॉबर्ट एम गैने के अनुसार सबसे निचला स्तर या फिर सबसे निम्न स्तर कौन सा होता है? तो आप कहेंगे संकेत अधिगम सबसे निचला स्तर होता है। पहला प्रश्न ये हो गया। यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आपके क्लियर कराने वाला हूँ, ठीक है। अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो दोस्तों ध्यान रखिए, समस्या समाधान अधिगम जो आपका लास्ट वाला है ये सबसे उच्च श्रेणी का अधिगम होता है रॉबर्ट एम गैने के जितने भी प्रकार थे उन सभी में, ठीक है। तो आप दो क्वेश्चन याद रखेंगे। पहला क्या है कि सबसे निम्न स्तर का अधिगम कौन सा होता है, तो आप कहेंगे संकेत अधिगम, और उच्च श्रेणी का अधिगम कौन सा होता है, तो आप कहेंगे समस्या समाधान अधिगम, ठीक है। इतनी चीज क्लियर। अब दोस्तों आगे हम बात करते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर देखिए, ये मैंने यहाँ पर नोट किया है कि एक से चार तक के निम्न श्रेणी में आते हैं, इनमें तर्क व चिंतन का अभाव होता है। एक से चार यानी कि संकेत अधिगम, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम, श्रृंखला अधिगम और आपका शाब्दिक साहचर्य अधिगम, ये एक से चार तक का अगर आप देखेंगे तो इन्हें निम्न श्रेणी में ही रखा जाता है, ठीक है। निम्न श्रेणी का मतलब ये है ये निचले स्तर पे थोड़ा सा रखा जाता है, लेकिन सबसे निम्न नहीं है। ध्यान रखना है, अगर सबसे निम्न पूछा जाए तो आप कहेंगे संकेत अधिगम, लेकिन निम्न श्रेणी में कौन-कौन से अधिगम आते हैं ये पूछा जाए तो आप कहेंगे शाब्दिक साहचर्य अधिगम, श्रृंखला अधिगम, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम और संकेत अधिगम, ठीक है। तो इनको आप ध्यान रखेंगे। इनके बारे में एक एक के बारे में भी डिटेल डिटेल में बात करेंगे, पहले इसको थोड़ा सा समझ लीजिए, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों, इसमें चिंतन और तर्क का अभाव पाया जाता है कि निम्न श्रेणी के हैं तो चिंतन और तर्क का अभाव पाया जाता है। ऐसा क्यों है वो मैं आगे आपको बताने वाला हूं जब मैं इसका विस्तृत विश्लेषण करने वाला हूं, ठीक है। अब दोस्तों अगला हम यहाँ पर देखिए कि पाँच से आठ तक के उच्च श्रेणी में आते हैं। पाँच से आठ यानी कि ये आपका बहुविवेचनात्मक अधिगम, संप्रत्यय अधिगम, सिद्धांत अधिगम और समस्या समाधान अधिगम, ये जो हैं आपके पाँच से आठ तक ये किस में आते हैं, ये आते हैं आपको उच्च श्रेणी में और इनमें तर्क और चिंतन पाया जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे और पूछा जा सकता है दोस्तों, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिए। ये क्वेश्चन आपका ये हो सकता है, मैं यहाँ पर थोड़ी सी चीज़ें रफ कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आप याद रखेंगे यहाँ पर तीन चीज़ें, ठीक है, संकेत अधिगम, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम और श्रृंखला अधिगम, ठीक है। इन तीनों की अगर हम बात करते हैं तो इसमें मानव और पशु दोनों ही अधिगम कर सकते हैं। कैसे? संकेतों को आप किसी कुत्ते को भी समझा सकते हैं, ठीक है ना। कुत्ते को आप संकेत देंगे और उसे सिखाकर आप क्या कर सकते हैं, उससे किसी भी कार्य को करा सकते हैं, ठीक है। जैसे पावलोव ने क्या किया था, संकेत था घंटी का, घंटी का संकेत था और उससे खाने का काम कराया जाता था। तो ये क्या है, संकेत का काम कौन कर सकता है, पशु भी कर सकता है। तो आप याद रखेंगे श्रृंखला अधिगम, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम और संकेत अधिगम, ये तीनों जो हैं इनमें मानव और पशु दोनों अधिगम कर सकते हैं। और बाकी आपके चार से आठ तक के ये जो बचते हैं इनमें सिर्फ और सिर्फ मानव ही अधिगम करता है। ऐसा क्यों है, तो आगे हम उसके बारे में भी जानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें संकेत अधिगम स्तर, जो आपका सबसे निचला स्तर है, तो इसमें क्या होता है, संकेतों के द्वारा बच्चों को सिखाना, संकेतों के द्वारा बच्चों को सिखाना। आपने देखा है कि बच्चों को जब हम किसी भी चीज़ के लिए सिखाते हैं तो सबसे पहले संकेत के माध्यम से सिखाने की कोशिश करते हैं। एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, जैसे रेड लाइट। आप चौराहे पर जाते हैं तो रेड लाइट देखते हैं और रेड लाइट के बारे में बच्चों को बताते हैं कि भाई बेटा देखिए यहाँ पर रेड लाइट होगी तो आप स्टॉप हो जाएंगे, येलो लाइट होगी तो आप रेडी हो जाएंगे और ग्रीन लाइट होगी तो आप चलना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो वहाँ पर आपने क्या किया, संकेत के माध्यम से बच्चे को सिखाने का प्रयास किया। और दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि संकेत अधिगम स्तर, गैने का संकेत अधिगम स्तर किस सिद्धांत पर आधारित है, तो आप कहें पावलोव के सिद्धांत पर आधारित है। क्लियर, एक एक पॉइंट क्लियर कराऊंगा दोस्तों, बस आपको वीडियो पे बने रहना है, स्किप नहीं करना है बिल्कुल भी। अगला हम बात करते हैं उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम। यह स्तर थॉर्नडाइक व पावलोव के सिद्धांत पर आधारित है। देखिए थॉर्नडाइक और पावलोव दोनों का सिद्धांत मैंने करा दिया है, तो जब तक आप उस सिद्धांत को नहीं पढ़ेंगे तब तक आपको उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम स्तर आपको समझ में आने ही वाला नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पहले उसको जरूर देखना है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो यहाँ जाइए कोने में, और कोने में आपको आई बटन दिखेगा, आई बटन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको वीडियो मिल जाएगी आपका थॉर्नडाइक और पावलोव के सिद्धांत की, ठीक है जी हाँ। अब बात करते हैं श्रृंखला अधिगम स्तर। इसमें क्या है कि इस स्तर में उद्दीपन और अनुक्रिया को बच्चों के सामने एक श्रृंखला में रखा जाता है। और दोस्तों यह स्तर किसने दिया, तो आप याद रखेंगे एडविन रे गुथरी ने दिया था। आपसे कई बार प्रश्न पूछा गया है, हालांकि यूपी टेट में नहीं पूछा गया है, सी टेट में भी नहीं पूछा गया है, लेकिन अन्य शिक्षक भर्ती में कई बार पूछा गया है कि गैने के अधिगम स्तरों में, गैने के अधिगम स्तरों में श्रृंखला अधिगम स्तर को किसने दिया। देखिए श्रृंखला अधिगम स्तर को क्रमित अधिगम स्तर भी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। तो ये किसने दिया, एडविन रे गुथरी ने। अब हम श्रृंखला अधिगम स्तर को थोड़ा सा समझते हैं। अब देखिए जैसे आप क्या होता है, किसी बच्चे को आप अक्षर जब सिखाते हैं तो अक्षर सिखाने के लिए आप क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए आपको आ सिखाना है तो आ सिखाने के लिए पहले आप इस तरीके से करते हैं, फिर आप अगले स्टेप में क्या करते हैं इस तरीके से, और फिर अगले स्टेप में आप इस तरीके से कर देते हैं, और उसके अगले स्टेप में आप इस तरीके से कर देते हैं। तो बच्चा धीरे धीरे क्या है, श्रृंखला वाइज, मतलब धीरे धीरे श्रृंखला वाइज उस चीज़ को सीख जाता है। यही क्या है, श्रृंखला अधिगम स्तर। ठीक है, समझ में आ गया होगा, मुझे लगता है कि I hope बिल्कुल आपको समझ में आ रहा होगा। अब बात करते हैं शाब्दिक साहचर्य अधिगम स्तर। जब बच्चा संकेतों को समझ जाता है, उद्दीपन अनुक्रिया को समझ जाता है और चीज़ों को श्रृंखलाबद्ध करना भी समझ जाता है, तो वह शब्दों के माध्यम से उनके बीच में साहचर्य स्थापित करने का काम करता है। ठीक है, अब यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, मैं अगर आपको यहाँ पर समझाने का प्रयास करूँ तो आपने इस चीज़ का प्रैक्टिकल ऑटोमेटिक किया होगा कि बच्चा सबसे पहले क्या करता है, संकेतों के द्वारा सीखता है, फिर अनुक्रिया करता है, उद्दीपक को समझता है, उसके बाद चीज़ों को श्रृंखलाबद्ध यानी कि श्रेणीबद्ध करने का काम करता है और उसके बाद में क्या होता है, शब्दों के द्वारा साहचर्य स्थापित कर लेता है। अगला बात करते हैं बहुविभेदनात्मक अधिगम। इसमें क्या होता है, वस्तुओं, चीज़ों, अक्षरों, व्यक्तियों के बारे में अंतर करना बच्चा सीखता है कि कौन सी छोटी है, कौन सी बड़ी है, कौन सी वस्तु भारी है, कौन सी हल्की है, इन सारी चीज़ों के बारे में बच्चा सीख जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं संप्रत्यय अधिगम स्तर। तो इस स्तर में बालक वस्तुओं को अपने दिमाग में स्मरण करना सीख जाता है। अपने दिमाग में स्मरण करना मतलब चीज़ों को सोचना अमूर्त रूप में, ठीक है, ध्यान रखेंगे अमूर्त रूप में, अमूर्त और मूर्त, इसमें दोनों चीज़ें आ जाती हैं। यानी कि जिन चीज़ों को बच्चे ने देखा है उनको भी सोचना स्टार्ट कर देता है, जिनको नहीं देखा है उनको भी सोचना स्टार्ट कर देता है। ये किसने दिया था? ये 1964 में केंडलर ने दिया था। 1964 में केंडलर ने ये स्तर दिया था। अगला बात करते हैं सिद्धांत अधिगम स्तर। तो ये आप समझते हैं कि जब बच्चा अमूर्त रूप से और मूर्त रूप से चीज़ों को सीख जाता है, अपने दिमाग में संप्रत्यय बनाना सीख जाता है, उसके बाद क्या होता है कि वह किसी भी सिद्धांत को बड़े आसानी से समझ जाता है। जैसे अगर हम बात करते हैं बर्फ का पानी पाकर पिघलना, ये क्या है? ये एक प्रकार से एक सिद्धांत है कि बर्फ क्या है, गर्मी पाकर क्या होता है, पिघलने लग जाता है। अब देखिए बच्चे को किस प्रकार के संप्रत्यय यहाँ पर पता होंगे। बच्चा बर्फ के बारे में जानता होगा, बच्चा गर्मी के बारे में जानता होगा, बच्चा पिघलने के बारे में जानता होगा। तो बच्चा जब इन तीन चीज़ों के बारे में जानता होगा उसके बाद ही वो समझ पाएगा इस सिद्धांत के लिए। तो मुझे लगता है ये चीज़ आपको क्लियर हो चुकी होगी। और अगला हम बात करते हैं समस्या समाधान अधिगम स्तर। सिंपल सी चीज़ है, जब बच्चा सम, किसी भी सिद्धांत के लिए समझ चुका है तो फिर उसके बाद तो वह किसी भी समस्या का समाधान कर सकता है। तो इसमें तो कोई आ, मुझे लगता है कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। और ये आपका अंतिम स्तर होता है, ठीक है जी हाँ, गैने के अनुसार बताए गए सभी स्तरों में ये अंतिम स्तर होता है। दोस्तों अब बात करते हैं महत्वपूर्ण अभ्यास प्रश्नोत्तरी की, ठीक है, यानी कि इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न हो सकते हैं उनके लिए हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। उससे पहले दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, ठीक है जी हाँ।
अपने सभी भाई बहनों के लिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाले बटन को दबा दीजिए दोस्तों, ठीक है। जी हाँ, अब बात करते हैं क्वेश्चंस की, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कि गैने ने अधिगम के कितने प्रकार बताए हैं? तो दोस्तों अभी मैंने आपको बताया था गैने ने अधिगम के छह प्रकार बताए। नहीं नहीं दोस्तों, छह नहीं, ध्यान रखें गलत हो जाएगा आपका प्रश्न। मैंने आपको बताया था गैने ने अधिगम के आठ प्रकार बताए हैं दोस्तों। कौन कौन से आठ प्रकार बताए हैं? संकेत अधिगम स्तर, अनुक्रिया उद्दीपक स्तर, श्रृंखला स्तर, शाब्दिक अधिगम स्तर, बहुविवेचनात्मक स्तर, संप्रत्यय स्तर, सिद्धांत अधिगम स्तर और लास्ट कौन सा था? तो आप कहेंगे समस्या समाधान अधिगम स्तर। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है गैने कहाँ के निवासी थे? तो गैने दोस्तों मैंने आपको बताया था गैने अमेरिका के निवासी थे, ठीक है। गैने अमेरिका के निवासी थे, ध्यान रखिए। और अगर कनाडा की बात आती है तो कनाडा के कौन थे? तो अल्बर्ट बांडुरा कनाडा के निवासी थे, तो इनको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। जी हाँ, तो ये सारे क्वेश्चन आप याद रखेंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर कि गैने के अनुसार किस अधिगम स्तर में केवल मनुष्य ही अधिगम कर सकता है। दोस्तों मैंने आपसे कहा था ना कि प्रश्न आपका आ सकता है दोस्तों, ठीक है। जी हाँ, पूछा है किस अधिगम स्तर में केवल और केवल मनुष्य ही अधिगम कर सकता है? श्रृंखला अधिगम स्तर, उद्दीपन अनुक्रिया स्तर, संकेत अधिगम स्तर या फिर आपका संप्रत्यय अधिगम स्तर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा संप्रत्यय अधिगम स्तर। देखिए माइंड में संप्रत्यय बनाना, चीज़ों के बारे में जानना, उनको, आ, उनके बारे में मूर्त और अमूर्त रूप से सोचना, ये सिर्फ और सिर्फ मानव ही कर सकता है। तो option number D is the right answer. चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्न में से कौन सा स्तर एडविन रे गुथरी ने दिया? जी हाँ बताएं। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने आपको बताया था श्रृंखला अधिगम स्तर एडविन रे गुथरी ने दिया था और इसी स्तर को क्या कहा जाता है? क्रमित। मैं यहाँ पर लिख देता हूं, क्रमिक नहीं है दोस्तों, क्रमित, ठीक है, क्रमित अधिगम स्तर। ध्यान रखेंगे दोस्तों, क्रमिक नहीं है, क्रमित है, ठीक है, क्योंकि आपसे प्रश्न ऑप्शन में आ, क्रमिक भी लिख के दे सकता है, तो क्रमिक नहीं है, क्रमित है, ठीक है। चलते हैं इस नेक्स्ट क्वेश्चन पर। गैने के अनुसार अधिगम का सबसे उच्च स्तर कौन सा है? संप्रत्यय अधिगम स्तर, बहुविवेचनात्मक अधिगम स्तर, समस्या समाधान अधिगम स्तर या फिर सिद्धांत अधिगम स्तर। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि बच्चा लास्ट में क्या करता है, समस्या का समाधान सबसे अंतिम स्टेप में करता है, तो यानी कि option number C is a right answer, ठीक है। चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए एक छोटा बच्चा पहले सिर्फ इशारे करके अपनी मम्मी को बताता था, परंतु वह अब बोलकर सारी बात मम्मी पापा को बता देता है। गैने के अनुसार वह अभी किस स्तर पर है? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इस प्रश्न को अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। बताएं दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो सकता है। जी हम बताएं।
तो दोस्तों अगर हम बात करें, इशारे करता था पहले, लेकिन अब क्या करता है, तो अब वह बोलकर सारी बात अपनी मम्मी को बता देता है, यानी कि शब्दों के माध्यम से बताता है। यानी कि क्या, देखिए बोलेगा तो शब्द बनाएगा, देखिए जब तक शब्द बनाना नहीं सीखेगा तब तक बोल कैसे पाएगा, तो शब्दों को बोलकर ही तो बताएगा, यानी कि शाब्दिक अधिगम स्तर, यानी कि option number A is a right answer. ठीक है, चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पर। गैने के अनुसार कितने स्तर ऐसे हैं जिसमें सिर्फ मानव ही अधिगम कर सकता है? जी हाँ बताएं, गैने के अनुसार कितने स्तर ऐसे हैं जिनमें सिर्फ मानव ही अधिगम कर सकता है? तो दोस्तों मैंने आपको बताया था, तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि गैने ने बताया था कि भाई तीन अधिगम स्तर ऐसे होते हैं, पहला कौन सा, संकेत अधिगम स्तर, उद्दीपन अनुक्रिया स्तर और आपका श्रृंखला स्तर। ये तीन स्तर ऐसे होते हैं जिसमें मानव और पशु दोनों अधिगम कर सकते हैं, और बाकी के आपके जो पांच अधिगम स्तर बचते हैं उनमें सिर्फ और सिर्फ मानव ही अधिगम कर सकता है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी, यानी कि option number D is a right answer. चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पर। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, ये एक मतलब हो सकता है आपके एग्जाम में ना आए, लेकिन आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि 2020 का जो भारतीय शिक्षक जो हैं, यानी कि भारतीय एक शिक्षक हैं, इनका नाम है दोस्तों रंजीत दिसाले। क्या? रंजीत सिंह दिसाले दोस्तों इनका नाम है और ये महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। इन्हें विश्व का सब सर्वश्रेष्ठ शिक्षक का अवार्ड मिला है दोस्तों। बहुत ही खुशी की बात है और आप शिक्षक हैं इसीलिए मैंने आपसे सोचा कि आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। बहुत सारे लोगों को पता भी है, ये महाराष्ट्र के रहने वाले हैं, सोलापुर ज़िले से हैं, तो ये सारी चीज़ आप पढ़ सकते हैं, इनके बारे में आपको पता होनी चाहिए। ठीक है जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है क्योंकि आप एक टीचर हैं तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी वाले बटन को दबा दीजिए दोस्तों। ठीक है, मुझे लगता है कि मैंने अपनी पूरी मेहनत की है वीडियो को बनाने के लिए, आपको समझाने के लिए, एक एक पॉइंट क्लियर कराने के लिए, और आपका भी थोड़ा सा फ़र्क फ़र्ज बनता है कि आप वीडियो को लाइक करें और अपने सभी साथियों के लिए शेयर कर दें दोस्तों, क्योंकि आपका परिवार है। आज से आपकी प्रॉपर क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बाय बाय दोस्तों, खुश रहिए, मस्त रहिए और तैयारी करते रहिए। बाय बाय दोस्तों।